हेलो फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है वो है क्लास टेंथ की एसएसटी का chapter number eighteen consumer and legal awareness. इससे पहले हमने पढ़ रखा है कि कंज्यूमर क्या है, कंज्यूमर के क्या राइट्स है, कंज्यूमर का एक्सपेक्टेशन किस प्रकार से होता है, कंज्यूमर की कंप्लेंट्स को किस किस लेवल पर सुना जाता है। अब हम देखेंगे कि right to information, right to information क्या है। हम जो है बहुत से टैक्स दे रहे हैं गवर्नमेंट को, तो हमको अधिकार है कि हम जो टैक्स पे कर रहे हैं वो कहाँ पर लगाए जा रहे हैं, किसी सही काम को करने में लगाए जा रहे हैं या किसी गलत काम को करने में लगाए जा रहे हैं। तो हमको अधिकार है कि हम इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं कि वो पैसे कहाँ खर्च हो रहे हैं, हम वो वेरियस लेवल पर हम उनकी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। यही क्या है, right to information. Public pay taxes to the government, so they have right to know whether the amount paid by them spend on right thing. वही बात हो गई कि पब्लिक जो है वो पे कर रही है टैक्सेस गवर्नमेंट को, सो पब्लिक को राइट है कि वो जान सके कि उसके जो अमाउंट है उसके द्वारा पे किया गया वो कहाँ पर स्पेंड हो रहा है, वो जो पेमेंट स्पेंड हो रहा है वो किसी राइट थिंग पे हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो हम लोगों पब्लिक को जो है वो अधिकार है कि वो जान सकती है कि उसका जो पेमेंट, जो टैक्स पे किए हैं उनका जो पेमेंट है वो किसी राइट थिंग पर स्पेंड हो रहा है या किसी रॉन्ग थिंग पर स्पेंड हो रहा है। तो पब्लिक जो है वो जान सकती है इसके बारे में। ये है right to information. The government employees has to provide information when asked by any citizen. जो गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉयज़ जो है वो प्रोवाइड करवाते हैं इंफॉर्मेशन, जब कोई भी सिटीज़न उनसे कहता है तब वो प्रोवाइड करवाते हैं इंफॉर्मेशन जो गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ होते हैं। RTI was passed by right to information को शॉर्ट में आरटीआई कहा जाता है। RTI was passed by Lok Sabha on 15 June 2015। RTI जो राइट टू इंफॉर्मेशन जो है वो पास्ड किया गया लोकसभा के द्वारा 15 जून 2005 को और इम्प्लीमेंट किया गया पूरी कंट्री में, जो कि किया गया 12 अक्टूबर 2005 को इम्प्लीमेंट किया गया पूरी कंट्री में, जो राइट टू इंफॉर्मेशन है। Under right RTI people can enjoy following rights. Right RTI के अंदर में लोग जो हैं वो क्या क्या जान सकते हैं वो हम देखेंगे। तो all the citizens have right to get information from any department of central and state government. Citizen को अधिकार है कि वो इंफॉर्मेशन प्राप्त कर सकता है किसी भी डिपार्टमेंट, सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट की किसी भी डिपार्टमेंट से।
Any citizen check the records, any citizen check the records of government and can take copy of the documents. किसी भी सिटीज़न को, कोई भी सिटीज़न, इंडिया का कोई भी सिटीज़न है, सिटीज़न वही बात हो कि सिटीज़न जो है वो चेक कर सकता है रिकॉर्ड्स, गवर्नमेंट के रिकॉर्ड्स को चेक कर सकता है और उनसे कॉपी ले सकता है उन डॉक्यूमेंट की, किसी भी डॉक्यूमेंट की कॉपी ले सकता है कोई भी citizen. People can take samples of item used in work. जैसे कोई भी गवर्नमेंट के द्वारा कोई भी काम किया जा रहा है तो कोई भी सिटीज़न जो है वो सैंपल ले सकता है कि जो गवर्नमेंट जो है वो उस बिल्डिंग बना रही है, कुछ रोड बना रही है, कुछ भी बना रही है लोगों के लिए, तो लोगों को अधिकार है कि वो जान सकते हैं, उस सैंपल ले सकते हैं कि गवर्नमेंट इसका, इसमें जो है वो सही मटेरियल यूज़ कर रही है या नहीं कर रही है। वो हमारी प्रॉपर्टी के लिए, हमारी लाइफ के लिए, लोगों के लिए हार्मफुल तो नहीं है। यदि वो हार्मफुल है तो इस पर कार्रवाई की जाती है। The information can be taken in computer, CD और फ्लोपी। जो इन्फॉर्मेशन जो होती है वो हम कंप्यूटर में, सीडी में और फ्लोपी में ले सकते हैं, जिसके एक्स्ट्रा चार्ज लगते हैं। Citizen can also obtain record of wages, document of log book of tender scheme. जो सिटीज़न जो होते हैं वो स्कीम के बारे में, टेंडर के बारे में जो है वो जो रिकॉर्ड्स है गवर्नमेंट के, वेजेस के, उनके बारे में इंफॉर्मेशन ऑब्टेन कर सकती है, सिटीज़न ऑब्टेन कर सकता है। Citizen can also obtain record of wages, document of log book of tender scheme. और सिटीज़न जो है वो स्कीम के बारे में, टेंडर के बारे में जो है वो रिकॉर्ड ऑब्टेन कर सकता है कि गवर्नमेंट का क्या रिकॉर्ड है, वेजेस के बारे में क्या रिकॉर्ड है, डॉक्यूमेंट प्राप्त कर सकता है कोई भी सिटीज़न किसी भी सीडी में, फ्लोपी में, कॉपी, उसकी copy, hard disk, computer, mobile, किसी में भी इंफॉर्मेशन जो है वो ले सकता है। किसके रिकॉर्ड, वेजेस के रिकॉर्ड और जो टेंडर है उनके डॉक्यूमेंट और जो स्कीम्स होती है उसके डॉक्यूमेंट सिटीज़न ऑब्टेन कर सकता है। अब क्या प्रोसेस है इसको ऑब्टेन करने का? In order to get information, person has to give an application in prescribed format and deposit 10 rupees in cash or in form of postal order. अगर किसी को भी इंफॉर्मेशन ऑब्टेन करनी है तो वो जो है कोई सी भी पर्सन को इंफॉर्मेशन ऑब्टेन करनी है तो वो एप्लीकेशन देनी पड़ेगी उसको लिखित फॉर्म में, लिख लिख एप्लीकेशन लिख के देनी पड़ेगी। जिस डिपार्टमेंट से उसको इन्फॉर्मेशन लेनी है उस डिपार्टमेंट में एप्लीकेशन देनी पड़ेगी, साथ में दस रुपये डिपॉजिट कराने पड़ेंगे एप्लीकेशन के साथ में कैश।
The person has to pay fifty rupee for C D और फ्लोपी। यदि आपको सीडी और फ्लोपी में और कंप्यूटर में, मोबाइल में आपको इन्फॉर्मेशन लेनी है तो उसके पचास रुपये देने पड़ेंगे। Two rupee per page for photocopy and extra charge for large size paper. और यदि आपको फोटोकॉपी लेनी है तो दो रुपये प्रति पेज के लगेंगे और ज़्यादा एक्स्ट्रा साइज़ का पेपर है तो ज़्यादा प्राइस लगेगी। After depositing, after depositing ten rupees the document और record can be checked free for one hour and five rupees to pay for every fifteen meter fifteen minute. दस रुपये डिपॉजिट करने के बाद आप जो है वो डॉक्यूमेंट को एक घंटे तक देख सकते हो। यदि आपने एक घंटे से ज़्यादा अब लिया है तो फिर हर पंद्रह मिनट के पाँच रुपये लगेंगे। जो दस रुपये दिए हैं वो एक घंटे के लिए। यदि आपको एक घंटे से ज़्यादा देखना है तो पंद्रह मिनट के पंद्रह मिनट के पाँच रुपये लगेंगे। Information will be given within thirty day. आपको इन्फो एप्लीकेशन के बाद दी है तो तीस दिनों के अंदर आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। Assistant information officers has to give information within thirty five day. जो असिस्टेंट इंफॉर्मेशन ऑफिसर जो होते हैं वो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराते हैं थर्टी फाइव डे में। The person will be able to get information about life और फ्रीडम अंडर फोर्टी एट आवर। कोई भी पर्सन जो है वो इन्फॉर्मेशन ले सकता है उसके लाइफ के बारे में और उसके फ्रीडम के बारे में अड़तालीस घंटों में, ओनली अड़तालीस घंटों में। बाकी की जो इन्फॉर्मेशन है वो तीस से पैंतीस दिन लग सकते हैं। If information is not provide within the fix time period then we then it will be considered as the refusal for giving information. यदि आपको किसी यदि आपको जो इंटरवल टाइम है उसके अंदर आपको इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई है तो आप समझ लो कि वो कैंसिल हो गया है, इन्फॉर्मेशन आपको नहीं देंगे, रिफ्यूज़ल कर दिया है, ठीक है, वो आपको इन्फॉर्मेशन नहीं देंगे। यदि जैसे कि दस तीस दिन की देने की बात है और यदि आप यदि आपको इन्फॉर्मेशन नहीं दिए तो समझ लेना कि वो इन्फॉर्मेशन आपको नहीं मिल सकती। Tenure for appeal, tenure of appeal, tenure of appeal, हम कहाँ कहाँ अपील कर सकते हैं टेन्योर के बारे में। Tenure of appeal, tenure of appeal, हम अपील कहाँ कर सकते हैं। Information will be received within thirty day from the public important officer. जो पब्लिक की जो पब्लिक की जो किसी भी पब्लिक को इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इन्फॉर्मेशन जो होगी वो तीस दिनों में हमको प्राप्त होगी। If not then appeal can be made to senior officer. यदि हमने जो इन्फॉर्मेशन ऑफिसर जो हैं, इन्फो पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर है, उनको हमने इन्फॉर्मेशन इनसे इन्फॉर्मेशन मांगी है, उन्होंने तीस दिन के अंदर इन्फॉर्मेशन नहीं दी है तो हम सीनियर ऑफिसर जो होते हैं उन तक अपील कर सकते हैं।
और यदि सीनियर ऑफिसर भी इंफॉर्मेशन ना दे तो इन पर पेनल्टी लगती है। इनकी पेनल्टी जो होती है वो टू फिफ्टी से ट्वेंटी फाइव थाउज़ेंड तक इनकी जो होती है वो पेनल्टी होती है।